नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनआईओएस के इस सांकेतिक भाषा के एजुकेशनल वीडियो में। यह पाठ 16 है। पाठ का नाम है अनपढ़ बनाए रखने की साजिश। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं संपादकीय से तात्पर्य। अखबार के बीच के हिस्से में आपने एक पृष्ठ ऐसा देखा होगा जिस पर खबरें नहीं बल्कि लेख, संपादकीय टिप्पणियाँ, संपादक के नाम पत्र आदि छपे होते हैं। उसी संपादकीय पृष्ठ के एक हिस्से में उस दिन की मुख्य खबरों या कुछ दिन पहले घटी या निकट भविष्य में घटने वाली घटना पर टिप्पणियाँ छपी होती हैं। इसे ही संपादकीय कहा जाता है। साप्ताहिक, मासिक या वार्षिक पत्रिकाओं में भी संपादकीय लिखने की परंपरा है। संपादकीय पृष्ठ वास्तव में अखबार का सबसे गंभीर और चिंतन प्रधान भाग होता है। इसे पढ़कर पत्र की नीति तथा विभिन्न समस्याओं, विषयों और घटनाओं पर उसके दृष्टिकोण का पता चल जाता है। संपादकीय अधिकतर पत्र पत्रिका के संपादक द्वारा ही लिखा जाता है।
पाठ अनपढ़ बनाए रखने की साजिश इस शीर्षक से प्रकाशित यह संपादकीय दिल्ली से छपने वाली मासिक साहित्यिक पत्रिका हंस से लिया गया है, जिसे पत्रिका के संपादक राजेंद्र यादव जी ने लिखा है। हंस यह एक साहित्यिक पत्रिका है और इसके संपादक स्वयं हिंदी के एक सुप्रसिद्ध साहित्यकार हैं। अतः उनका शिक्षा तथा साक्षरता जैसे विषय पर टिप्पणी करना स्वाभाविक है। इस पाठ में राजेंद्र यादव जी ने अपनी चुटीली और व्यंग्यात्मक शैली में यह बताने की कोशिश की है कि हमारे देश में मनोरंजन, ऐशो आराम तथा कंप्यूटर जैसे बड़े बड़े आधुनिक उपकरणों पर तो बेतहाशा खर्च किया जाता है, परंतु ज्ञान प्रसार की बुनियादी चीज़ किताब पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने इसे सामंतों, पूंजीपतियों, नेताओं और बहुराष्ट्रीय कंपनियों की साजिश बताया है। अनपढ़ बनाए रखने की साजिश इस पाठ में मुख्य रूप से भारत के आम लोगों को साक्षर बनाने में आ रही बाधाओं का विवेचन किया गया है।
यह संपादकीय 1976 में आम बजट के कुछ प्रावधानों को आधार बनाकर लिखा गया है, जिसमें कागज़ के दाम बढ़ाए गए थे, लेकिन पूंजीपतियों ने और अमीर लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली ऐशो आराम की चीज़ों के आयात को छूट दे दी गई थी। इस दृष्टि से यह संपादकीय आज की स्थिति में भी प्रासंगिक है कि एक ओर तो आम जनता को पढ़ाने लिखाने के लिए सरकार को आवश्यक धन जुटाने में कठिनाई हो रही है। तो दूसरी ओर विदेशों से महँगे उपकरणों जैसे कंप्यूटरों के आयात की अनुमति दी जा रही है। इस संपादकीय में विरोधाभास की इसी स्थिति को उभारा गया है और टेलीविज़न, विज्ञापन, घटिया किताबें, महँगी पत्रिकाएँ, विलासिता की सामग्री, अंधविश्वास जैसे अनेक पहलुओं की चर्चा करते हुए यह सिद्ध करने का प्रयत्न किया गया है कि सभा में बैठे लोगों और पूंजीपतियों तथा उद्योगपतियों की मिलीभगत से ऐसी साजिश चल रही है जिससे आम जनता शिक्षित न हो सके। यदि शिक्षित हो भी जाए तो वह उपभोक्तावाद और हल्के मनोरंजन के जाल में फंसी रहे।
और उनमें जागृति तथा चेतना न आने पाए। इस विषय को संपादक क्रमिक रूप से आगे बढ़ाते हुए निष्कर्ष तक ले आता है, जिससे पाठक उसके तर्कों से प्रभावित होता रहता है और संपादकीय के मूल संदेश को ग्रहण कर लेता है। यद्यपि संपादकीय में इतिहास, साहित्य, राजनीति, अर्थव्यवस्था, मनोविज्ञान जैसे कई विषयों को उठाया गया है, किंतु ये सभी मूल विषय शिक्षा और साक्षरता पर कहीं भी हावी नहीं हुए हैं। और इनका उल्लेख विषय को स्पष्ट करने में सहायक सिद्ध हुआ है। समसामयिकता। संपादकीय का विषय कोई ऐसी घटना होती है जो हाल में घटी हो या घटने वाली हो। आमतौर पर उसी घटना को विषय बनाया जाता है जिसका संबंध अधिक से अधिक लोगों से हो तथा जो विषय जितने अधिक लोगों को प्रभावित करता है, वह उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। परंतु कभी-कभी पत्रों या पत्रिकाओं के अपने स्वरूप के कारण आम लोग अपने हिसाब से कुछ विषयों पर भी संपादकीय टिप्पणियाँ लिख देते हैं। गणित के क्षेत्रों में हुई कोई नई खोज विज्ञान पत्रिकाओं के लिए तो संपादकीय का विषय हो सकती है, इस आधार पर अनपढ़ बनाए रखने की साजिश संपादकीय खरा उतरता है। यह 1986 के केंद्रीय बजट में अमीरों के इस्तेमाल की ऐशो आराम की बहुत सी चीज़ों के आयात की छूट देने तथा कागज़ के दाम बढ़ाने के कदम को आधार बनाकर देश की संस्कृति पर हो रहे प्रहारों तथा सही शिक्षा की अनदेखी होने की दुखद स्थिति का बड़ी कुशलता से चित्रण किया गया है। शिक्षा की कमी तथा टीवी, वीडियो, कंप्यूटर जैसी आयातित चीज़ों के लिए बढ़ती हुई ललक उस समय के हिसाब से और आज के हिसाब से भी समसामयिक होने के साथ साथ महत्वपूर्ण समस्या है। भारत विशेषकर हिंदी भाषी पाठकों के लिए यह विषय काफ़ी प्रासंगिक है, क्योंकि हमारे यहाँ साक्षरता का प्रतिशत बहुत कम है। जिस समय यह संपादकीय लिखा गया था, उस समय तो साक्षरता दर और भी कम थी। साक्षरता के साथ साथ संपादकीय के लेखक ने टेलीविज़न, विज्ञापन, ऐशो आराम के सामान के आयात की अनुमति देने के लिए जिन मुद्दों को उठाया है, वे भी उस समय बहुत थे, क्योंकि उस समय देश में उस उपभोक्तावाद की शुरुआत हो रही थी जो अब जड़ें जमा चुका है। इस प्रकार न केवल मूल विषय, बल्कि गौण रूप से जिन विषयों की चर्चा हुई है, वे आज भी समसामयिकता की कसौटी पर खरे उतरते हैं। अभी तक आपने इस पाठ को समझा? उम्मीद है आपको पाठ समझ में आया होगा। धन्यवाद। नमस्कार।